नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel digi tech gyan में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि PSTET की आंसर की कब आएगी, क्या 24 जनवरी को PSTET का रिजल्ट आ जाएगा और क्या master cadre में जो पोस्टें अप्लाई करने की लास्ट डेट है वो एक्सटेंड होगी या नहीं होगी। तो आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। और तो जो लोग मेरे चैनल में पहली बार आए हैं वे हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, जिससे कि कोई भी नई अपडेट आती है वो आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में भी कई बार आपको बताया है कि जो भी PSTET की डेट्स दी गई हैं, कभी भी प्रॉपर उन डेट को उनकी जो कीज़ हैं वो अपडेट या अपलोड नहीं की गई हैं। तो अभी भी जैसे सतारह जनवरी को फाइनल PSTET की आंसर की अपलोड की जानी थी, तो अभी तक उनकी जो फाइनल आंसर की अपडेट नहीं की गई है, अपलोड नहीं की गई है। तो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं कि यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट नोटिस दिया हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि we will update on this soon, कि जल्द ही जो फाइनल आंसर की है उसको अपडेट कर दिया जाएगा, इसको अपलोड कर दिया जाएगा। परंतु आप अभी तक चेक कर सकते हैं कि यहाँ पर जो भी इनके द्वारा जो इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, जो की डेट्स दी गई हैं, उनके अकॉर्डिंग आंसर की थी वो सतारह जनवरी को अपलोड की जानी थी और अठारह से बीस जनवरी को इनका रिजल्ट कंपाइलेशन होना था। तो जो रिजल्ट की डिक्लेरेशन डेट थी वो चौबीस जनवरी तक थी, मतलब कि चौबीस जनवरी से पहले डिक्लेयर करना था। पर अभी लगता है कि चौबीस जनवरी को भी ये रिजल्ट अपडेट नहीं होगा या डिक्लेयर नहीं होगा। तो कभी बाईस जनवरी और तेईस जनवरी को भी उम्मीद नहीं है कि इनकी जो फाइनल आंसर की है वो अपलोड की जाएगी, क्योंकि शनिवार और रविवार को जो बोर्ड के ऑफिस होते हैं वहाँ पर छुट्टी होती है। तो अभी उम्मीद की जा रही है कि 24 जनवरी को मंडे को ही इनकी जो फाइनल आंसर की है वो अपलोड हो सकती है। जैसे ही इनकी जो आंसर की है वो अपलोड हो जाएगी, हम आपको एक वीडियो के जरिए उसके बारे में बता देंगे। इसके अलावा जो अभी हम बात करते हैं कि जो मास्टर कैडर की अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है, क्या वो एक्सटेंड होगी या नहीं होगी, तो मैं आपको बता दूं कि जो मास्टर कैडर में अप्लाई करने की जो वेबसाइट है वो प्रॉपर चल रही है, सभी अप्लाई कर रहे हैं। तो अगर लास्ट डेट में कोई इशू आता है, वेबसाइट स्लो हो जाती है या कोई और टेक्निकल रीज़न आता है, तो शायद डेट एक्सटेंड हो सकती है। अदरवाइज़ जो इनकी डेट है वो वही जो लास्ट डेट है वही रहेगी। तो जब भी आपकी आंसर की आ जाती है तो आपको अपने जो भी ग्रेस मार्क्स मिले हैं या नहीं मिले हैं वह वहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। डिपार्टमेंट द्वारा फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा तो आपको अपने रजिस्टर्ड यूज़र आईडी पर जाकर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपको वहाँ पर अपना रिजल्ट मिल जाएगा। वहाँ पर आपकी सारी डिटेल लिखी होगी। वहाँ पर लिखा होगा कि क्या आपने टेस्ट को क्वालिफाई कर लिया है या नहीं किया है। अगर आपने टेस्ट को क्वालिफाई कर लिया है तो वहाँ पर आपके प्रॉपर नंबर्स होंगे, ऑब्टेन मार्क्स होंगे और टोटल मार्क्स होंगे कि आपने कितने मार्क्स में से कितने मार्क्स लिए हैं, और आपका नीचे एक नोट्स लिखा होगा कि आपने टेस्ट को क्वालिफाई कर लिया है। तो अगर आपका टेस्ट क्वालिफाई नहीं हुआ होगा तो भी आपके वहाँ पर ऑब्टेन मार्क्स शो होंगे और नीचे लिखा होगा कि आपका PSTET qualify नहीं है। तो जब भी आपका जो रिजल्ट आउट होगा वो सभी आपकी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर अपडेट हो जाएगी। तो जो आंसर की आएगी, ऑफिशियल आंसर की या फाइनल आंसर की जिसे हम कह सकते हैं, तो वो आपको पहले की तरह ही यहाँ पर कोई लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप जाके चेक कर सकते हैं कि जो भी आपके आंसर की में मार्क्स वही बनते हैं या कम बनते हैं या ज़्यादा बनते हैं, वहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो अगर जो मास्टर कैडर में अप्लाई करने से रह गए हैं अभी तक, क्या ग्रेस मार्क्स मिलने के बाद भी उनका रिजल्ट क्वालिफाई होगा या नहीं होगा, तो वो अभी आंसर की आने के बाद ही पता चल जाएगा। तो जैसी ही आंसर की आती है आप अपना अप्लाई कर सकते हैं और कुछ ही दिनों में आपका जो फाइनल रिजल्ट आ जाएगा तो आप अपने लॉगिन में जाके वहाँ पर सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। जैसी कोई PSTET answer key के बारे में नई अपडेट आती है या आपकी जो आंसर की है अपलोड हो जाएगी तो मैं आपको वीडियो के ज़रिए बता दूंगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।